कौन है इसके बाद आरकन उन सभी के तरफ फिंगर दिखा कर कहता है तुम सब मेरे सामने घुटने टेक दो अभी के अभी क्योंकि यहाँ पर कौन जिंदा रहेगा और कौन मरेगा इसका फैसला सिर्फ हम करेंगे और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि वो अचानक से क्रिलिन पर हमला कर देता है जिसकी वजिय से क्रिलिन मारा जाता है वजीता इसे देखकर कहता है यह तो बहुत ही जदा तेज है मैं तो इसके हमले को देख भी नहीं पाया इसके बाद गोहान कहता है आखिर यह कैसी ताकत है मैंने ऐसी भयानक ताकत पहले कभी नहीं देखी और वह सब मुझ पे dependent हो जाएंगे मैं चाहता हूँ कि वो लोग इस मुसीवत का सामना खुद करें क्योंकि अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो उनकी ताकत कभी नहीं बड़ेगी लेकिन अगर हालाद साथा खराब हो गये तो मैं जरूर उनके पास जाऊंगा और उस शैतान को खत् जाता है इसके बाद गोहान आरकन पर हमला करने की कोशिश करता है लेकिन आरकन उस पर हमला करके उसे पैरलाइस कर देता है और गोहान कुछ भी नहीं कर पाता और फिर आरकन इसके बाद अपना एक सोड तैयर करता है और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि गोकु वहाँ से सबी को देख रहा था गोकु चिलाता है वजीटा गोहान और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि गोकु टेलेपोर्ट होकर वहाँ पर पहुंच